प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों के रिचार्ज प्लान महंगे होने के बाद से ही सरकारी telecom company BSNL social media पर छाई हुई है। सरकारी कंपनी ने हाल ही में कई नए रिचार्ज प्लान भी पेश किए हैं, जो यूजर्स को पसंद भी आ रहे हैं। पिछले दिनों कंपनी ने चौरासी दिन वाला एक ऐसा ही रिचार्ज प्लान लॉन्च किया है, जिसके लिए लोगों को प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों के प्लान के मुकाबले 50 प्रतिशत कम खर्च करना पड़ता है। इस प्लान में हाई स्पीड डेटा समेत अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग समेत कई बेनिफिट्स ऑफर किए जा रहे हैं। सरकारी टेलीकॉम कंपनी का ये recharge plan S T V five double nine के नाम से आता है। इस स्पेशल टैरिफ वाउचर में यूजर्स को चौरासी दिनों की वैलिडिटी ऑफर की जा रही है। पाँच सौ निन्यानवे रुपये वाला ये रिचार्ज प्लान हर टेलीकॉम जोन के लिए उपलब्ध है। दिल्ली और मुंबई के लोगों को छोड़कर पूरे देश के हर टेलीकॉम सर्कल के यूजर्स इसका लाभ उठा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस प्लान में डेली तीन जीबी डेटा का लाभ मिलता है। इस प्लान में यूजर्स को दो सौ बावन जीबी डेटा मिलता है। साथ ही यूजर्स को पूरे देश में किसी भी टेलीकॉम नेटवर्क पर अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग और डेली सौ फ्री एसएमएस का भी लाभ मिलेगा। Jio का थ्री जीबी डेटा वाला रिचार्ज प्लान पहले नौ सौ निन्यानवे रुपये की कीमत में आता था। कंपनी ने अपने इस प्रीपेड प्लान की कीमत को बढ़ाकर एक हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये कर दिया है। BSNL यूजर्स को ये सारे बेनिफिट्स आधे कीमत में मिलने वाले हैं। BSNL जल्द ही पूरे देश में 4G सर्विस लॉन्च करने वाला है। कंपनी ने चेन्नई टेलीकॉम सर्कल के लिए ये सेवा शुरू कर दी है। कंपनी इसके लिए दस हज़ार से ज़्यादा नए 4G टावर लगाने का काम पूरा कर चुकी है। सरकारी टेलीकॉम कंपनी अपने यूजर्स को अब 5G ready SIM card offer कर रही है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पिछले दिनों BSNL की घर वापसी हैशटैग के साथ पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा पोस्ट शेयर किए गए थे। ये यूजर्स के बीच टॉप ट्रेंड करने लगे हैं। अब हम आपको बताते हैं कि BSNL के इस प्लान के ज़्यादा सफल होने की कैसे संभावना है। निजी टेलीकॉम कंपनियों ने ग्राहकों को सस्ते प्लान में इंटरनेट का सबसे अच्छा पैकेज देकर लुभाने के बाद अब उनकी जेब काटनी शुरू कर दी है। टेलीकॉम कंपनियों के इस कदम से उपभोक्ता नाराज़ हैं और इसका सीधा फायदा सार्वजनिक टेलीकॉम कंपनी भारत संचार निगम लिमिटेड यानी BSNL को मिलने वाला है। BSNL ने आकर्षण पैकेज लॉन्च किए हैं जो ग्राहकों के आकर्षण का केंद्र बनने लगे हैं। निजी टेलीकॉम कंपनियों को छोड़कर अब हर रोज़ हज़ार से ज़्यादा लोग BSNL में पोर्ट करा रहे हैं। जिन ग्राहकों ने BSNL के सिम कार्ड बंद करके रखे हुए थे, अब फिर से उन्हें एक्टिवेट करने लगे हैं। BSNL के अधिकारी ही बताते हैं कि आकर्षक पैकेज लॉन्च करने का सीधा फ़ायदा BSNL को ही मिल रहा है। BSNL के अधिकारियों के लिए यही आंकड़े चौंकाने वाले साबित हो रहे हैं कि जो ग्राहक BSNL छोड़कर दूसरे टेलीकॉम कंपनियों में पोर्ट करा रहे थे, अब उन कंपनियों को छोड़कर BSNL में वापसी कर रहे हैं। अधिकारी उम्मीद जता रहे हैं कि महीने के अंत तक ये आंकड़ा दो से ढाई लाख तक पहुंचने की संभावना है। सार्वजनिक टेलीकॉम कंपनियों की तुलना में भारत संचार निगम लिमिटेड यानी BSNL के प्लान 45 प्रतिशत तक सस्ते हैं। BSNL एक सौ निन्यानवे रुपये में 30 दिन का प्लान दे रहा है, जिसमें दो जीबी प्रतिदिन इंटरनेट मुफ्त मिलेगा। वहीं Jio की बात करें तो यही प्लान तीन सौ उनचास रुपये में 28 दिन का है। Airtel की बात करें तो यही प्लान तीन सौ उनासी रुपये में एक महीने का है। वोडाफोन का यही प्लान तीन सौ उनासी रुपये में अट्ठाईस दिन का है। BSNL का दूसरा प्लान चार सौ निन्यानवे रुपये का है। इसमें भी ग्राहक को दो जीबी प्रतिदिन के हिसाब से मुफ्त इंटरनेट देने की सुविधा है और इस प्लान की वैलिडिटी पचहत्तर दिनों की है। यही प्लान Jio में आठ सौ उनसठ रुपये का है। इसकी वैलिडिटी चौरासी दिनों की है। Airtel में यही प्लान नौ सौ उनासी रुपये का है, जिसकी वैलिडिटी चौरासी दिनों की है। वोडाफोन में भी यही प्लान नौ सौ उनासी रुपये का है और वैलिडिटी चौरासी दिनों की है। ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहें PunjabKesari.com। साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें।